कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें करते वक्त तो यही लगता है सही कर रहे हैं, लेकिन कुछ सालों के बाद एहसास होता है अबे क्या बवंडर कर दिया बे। ऐसी गलती की थी रोनाल्ड वेन ने। अरे रोनाल्ड वेन Apple के को-फाउंडर थे, कंपनी का पहला लोगो भी इन्होंने बनाया था और एग्रीमेंट के अनुसार कंपनी के 10% हिस्सेदारी के मालिक भी थे। आज 2.3 ट्रिलियन डॉलर की मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली Apple के 1970 के साल काफी मुश्किल भरे थे। पहले तो कंपनी के प्रोडक्ट्स फेल पे फेल हुए जा रहे थे, ऊपर से stevejobs का काम करने का तरीका किसी को भी पसंद नहीं आ रहा था और इसी कारण रोनाल्ड वेन को डर था कि कंपनी को ताला लग जाएगा, उनकी सारी सारी इन्वेस्टमेंट जीरो हो जाएगी। इस चक्कर से उन्होंने कंपनी में रिजाइन डाल दिया और साथ ही कुछ दिनों के बाद सारे के सारे शेयर 800 डॉलर में बेच दिए। हाँ, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। आने वाले समय में Apple एक कामयाब कंपनी बनी। iphone, आईपैड, आईमैक जैसे बड़े बड़े प्रोडक्ट बना के इस कंपनी ने धूम मचा दी। और गेस करो, उस समय जो 800 डॉलर में शेयर बेचे थे, आज की तारीख में उनकी वैल्यूएशन क्या होगी? 100 बिलियन डॉलर्स। और यही बात रोनाल्ड वेन से जब पूछी गई कि आपको ये 800 डॉलर में शेयर बेचने के कारण कोई पछतावा तो नहीं है, तो उन्होंने कहा नहीं, I don't care. चल झूठा।